अगर आपको कभी बहुत जल्दी है और आपके पास खाना बनाने का बिल्कुल भी टाइम नहीं है, सिर्फ़ पाँच मिनट में आपको कुछ ऐसा बनाना है जो कि हेल्दी टेस्टी हो, साथ ही जिससे कि आपको दिन भर भूख ना लगे तो ये वाले नाश्ते की रेसिपी आपके लिए एकदम परफेक्ट है। इसे आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ये सच में पाँच मिनट में बनके तैयार हो जाती है और खाने में टेस्टी हेल्दी होने के साथ साथ ये आपको दिन भर तरोताजा भी रखेगी। Hello friends, welcome to my channel. तो चलिए मिलकर बनाते हैं। उसके लिए हम यहाँ पे लेंगे एक कप सूजी। कोई सी भी सूजी ले सकते हैं पतली या मोटी। इसे हम डाल देंगे एक बाउल में। अब इसमें डालेंगे दही। दही ज़्यादा खट्टा नहीं होना चाहिए और एक कप सूजी में मैंने वन फोर्थ कप दही लिया है। इसकी जगह आप छाछ या मट्ठा भी ले सकते हैं। अब इसमें डाल देंगे पानी। एक कप पानी मैं डाल रही हूँ अभी। सूजी और दही को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और दही के जितने भी लम्स हैं वो सारे मिक्स हो जाने चाहिए। आप दही को पहले फेंट के भी डाल सकते हैं। तो यहाँ पे ये देखिए, इस तरह से आप फेंटेंगे ना तो दही अपने आप इसमें अच्छे से मिक्स हो जाएगा और ये बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं है। तो बस इसी तरह से इसको विस्क करना है। अब इसमें डालेंगे कुछ सूखे मसाले। तो सबसे पहले मैं डाल रही हूँ चिली फ्लेक्स। चिली फ्लेक्स से क्या है ना, कलर बहुत ही अच्छा आएगा। साथ ही हम इसमें डाल देंगे स्वाद अनुसार नमक। तो एक चम्मच नमक मैं यहाँ पे यूज कर रही हूँ। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज्यादा भी कर सकते हैं। थोड़ी सी इसमें मैं डाल दूँगी लाल मिर्च पाउडर। आप इतनी लाल मिर्च पाउडर इसमें डाल सकते हैं, ये बिल्कुल भी तीखा नहीं होगा। अगर बच्चों के लिए भी बना रहे हैं तो भी आप इतनी लाल मिर्च पाउडर इसमें डाल सकते हैं। थोड़ा सा मैं इसमें डाल दूँगी जीरा। इसके अलावा आप चाहें तो इसमें अदरक कूट के भी डाल सकते हैं। अब इसे और हेल्दी बनाने के लिए मैं यहाँ पे कुछ वेजिटेबल्स यूज कर रही हूँ। तो मैंने ये शिमला मिर्च ले ली है, इसे मैंने बिल्कुल बारीक बारीक पीसेस में कट कर लिया है। वेजिटेबल्स आप कुछ भी डाल सकते हैं। तो यहाँ पे थोड़े से मटर डाल देंगे। कुछ मैंने यहाँ पे टमाटर ले लिए हैं जिसे मैंने सीडलेस कर लिया है, इसे भी हम डाल देंगे। इसके अलावा आप चाहें तो इसमें गाजर ग्रेट करके भी डाल सकते हैं। और यहाँ पे मैंने लिया है एक प्याज, इसे भी बारीक काट लिया है। साथ ही पे मैंने कुछ ली है बीन्स। इससे क्या होगा ना, ये बहुत ही ज़्यादा हेल्दी हो जाएगा क्योंकि वेजिटेबल्स की वजह से ये बहुत हेल्दी हो जाएगा। सूजी हमने यूज़ की है तो इसकी वजह से ये डाइजेशन में भी बहुत अच्छा है और बहुत जल्दी बनके तैयार हो जाता है। तो ये एकदम परफेक्ट नाश्ते की रेसिपी है जो कि आपको दिन भर तरोताजा रखेगी। अब इन सभी चीज़ों को हमें अच्छे से मिक्स कर देना है। थोड़ा सा आप इसमें चाहें तो हरा धनिया काट के डाल सकते हैं। और ये देखिए कितनी कलरफुल लग रही है, एकदम रंग बिरंगा यहाँ पे हमारा बैटर बनके तैयार हो गया है। तो अब ये थोड़ा सा थिक लग रहा है मुझे, इसमें हम थोड़ा पानी ऐड और कर देंगे। वैसे भी सूजी पानी को एब्जॉर्ब करेगी तो ये थोड़ा सा थिक हो जाएगा, इसलिए बैटर इसका ज़्यादा पतला भी नहीं रहता है और ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं रहता है। मैंने इसमें थोड़ा सा पानी डालकर इसे 15 मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ दिया था ताकि सूजी अच्छे से फूल जाए। और अब ये जो बैटर है वो एकदम परफेक्ट है। इसी तरह का बैटर चाहिए हमें। ये बहुत ज़्यादा थिक भी नहीं है और पतला तो बिल्कुल भी नहीं है। एक जैसे हम चीला बनाते हैं ना, बिल्कुल उस तरह का बैटर आपको यहाँ पे चाहिए। अब मैं इसमें डाल रही हूँ बेकिंग सोडा। आप इसकी जगह इनो पाउडर भी डाल सकते हैं, दोनों में से कुछ भी डाल सकते हैं। अगर बेकिंग सोडा डाल रहे हैं तो आधा चम्मच यूज कर सकते हैं।
फ्रेंड्स, बेकिंग सोडा आपको पाँच मिनट पहले ही डालना है। जैसे कि आपकी सारी प्रिपरेशन हो गई है और अब आपको नाश्ता बनाना है तो बस आपको उसी टाइम पे बेकिंग सोडा डाल देना है। और हाँ, अगर आपके पास टाइम नहीं है तो आप इमीडिएटली भी इसे बना सकते हैं, इसे पंद्रह मिनट का रेस्ट देने की भी ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पे ये सारी प्रिपरेशन हमारी हो चुकी है और मैं आपको बैटर दिखाऊं, बैटर बहुत ही अच्छे से फूल गया है और हमने जो इसमें बेकिंग पाउडर डाला था उससे बहुत ही अच्छे से इसमें एयर बबल्स बन गए हैं। गैस के ऊपर मैंने चढ़ा दिया है फ्राई पैन, इसमें डालेंगे हम ऑयल। इसमें ज़्यादा ऑयल नहीं लगता है, एक या दो चम्मच ऑयल इनफ होता है। और इसके लिए आप छोटा पैन, बड़ा पैन भी ले सकते हैं या फिर तड़का पैन भी ले सकते हैं। जिस साइज़ का आपको नाश्ता बनाना है, मतलब जितना बड़ा या छोटा बनाना है उस तरह का बना सकते हैं। तेल जब अच्छे से गर्म हो जाए इसमें हम डाल देंगे एक चम्मच राई या फिर सरसों, साथ ही आप करी पत्ता भी डाल सकते हैं और अगर आपके पास सफ़ेद तिल है तो वो भी आप डाल सकते हैं। अब इसमें बैटर डाल देंगे, दो से तीन चम्मच बैटर के मैं डाल दूंगी। ये जो नाश्ता है वो थोड़ा सा थिक बनता है, मतलब एक अच्छी खासी मोटी रोटी के जैसे बनता है, तो आप इसमें बैटर थोड़ा सा ज़्यादा डालिए। आप चाहें तो इसे और छोटे छोटे पैनकेक्स की तरह बना सकते हैं। अगर बच्चों के लिए बना रहे हैं तो आप इसे छोटे छोटे टुकड़ों में बनाइए ताकि वो एक बार में इजीली खा सकें। और ये एक रोटी इस तरह की एक बड़े आदमी के लिए एकदम परफेक्ट रहेगी, बिल्कुल भी आपको पाँच छः घंटे भूख नहीं लगेगी। और इसमें बहुत सारी हमने वेजिटेबल्स डाली है तो ये हेल्दी भी है, साथ ही टेस्टी भी है। दो तीन मिनट के लिए मीडियम टू लो फ्लेम पर ढककर पकाएंगे। जब नीचे की तरफ से ये अच्छा सा क्रिस्पी हो जाएगा तब हम इसे पलट लेंगे। दूसरी तरफ भी इसे ऐसे ही ढककर दो तीन मिनट के लिए पका लेंगे। आपको मीडियम टू लो फ्लेम पर ही इसे पकाना है, नहीं तो ये अंदर से कच्चा रह जाएगा। और ये देखिए कितना बढ़िया सा कलर आ गया है इसके ऊपर। तो ये मैंने इसको दोनों तरफ से अच्छे से सेक लिया है और अंदर से भी पूरी तरह से ये पक चुका है। तो इसे अब प्लेट में ट्रांसफ़र कर देंगे। और ये देखिए कितनी बढ़िया से एकदम मोटी फ्लफी सी रोटी बनके तैयार हो गई है, कलरफुल लग रही है और ऊपर की जो लेयर है वो एकदम क्रिस्पी है और देखने में भी बहुत ही बढ़िया लग रही है। तो एक और बता देती हूँ मैं आपको, एक बार दूसरा तरीका भी बता देती हूँ इसको बनाने का। दोबारा से तेल गरम करके इसमें राई डालेंगे और फिर उसके बाद बैटर डाल देंगे। तो आप देख सकते हो हमने तेल का यूज़ बहुत ज़्यादा नहीं किया है, एक चम्मच ऑयल ही इसमें इनफ रहेगा। पहले मैं इसे बहुत बनाती थी, जब भी मुझे शाम को भूख लगती थी तो मैं झटपट इसे बना लेती थी और मुझे फिर रात तक भूख नहीं लगती थी। और इसे बनाने में सच में बिल्कुल टाइम नहीं लगता है। अगर आप चाहें तो इसमें वेजिटेबल ना भी डालें, अगर और भी जल्दी बनाना चाहें या टाइम कम है तो आप विदाउट वेजिटेबल भी बना सकते हैं। तो बस इंस्टेंट आपको सूजी को भिगोना है और तुरंत इसे बना लेना है। अब मैं आपको इसको पलटने का तरीका बताती हूँ, क्योंकि कभी-कभी क्या होता है ना, इस तरह से पैन में पलटने से पूरा टूट जाता है। तो आप क्या कीजिए, इसे एक प्लेट में इस तरह से फ्लिप कीजिए और फिर प्लेट को आपको दोबारा से अपोजिट डायरेक्शन में फ्लिप कर देना है और इस तरह बिना तोड़े हम इसे इजीली फ्लिप कर पाएंगे। तो दोनों तरफ से बस इसी तरह से ढक के इसको तीन चार मिनट के लिए अच्छे से पका लेना है। और ये भी हमारा बहुत ही बढ़िया से पक गया है दोनों तरफ से।
तो यहाँ पे ये मैंने दो नाश्ते बना लिए हैं और एक कप सूजी से तीन नाश्ते बनके तैयार हो गए हैं। मतलब तीन लोग इसे इजीली खा सकते हैं। एक कप सूजी से काफ़ी सारा नाश्ता बनके तैयार हो जाता है। और आप देख सकते हैं रोटी भी हमने काफ़ी थिक बनाई है। इसे कहते हैं handvo, जो कि गुजरात का स्पेशल है। बहुत ही टेस्टी लगता है, साथ ही बहुत ही हेल्दी भी होता है। तो बस अब किसी शार्प नाइफ से इसे इस तरह से चार पीसेस में कट कर लेंगे। इसे आप बच्चों को टिफ़िन में दे सकते हैं, सुबह आप नाश्ते में खा सकते हैं, हस्बैंड को दे सकते हैं। और ये देखिए कितना वेजिटेबल से भरा हुआ है और बिल्कुल कलरफुल है, बहुत ही बढ़िया लग रहा है देखने में ही। तो बस फ्रेंड्स, जब भी आपको कुछ चटपटा हेल्दी खाना हो जो कि झटपट बनके तैयार भी हो जाए तो आप इसे एक बार ट्राई कर सकते हैं। वैसे भी बरसात की गर्मी में घंटों किचन में खड़े रहना सरदर्दी होता है। ऐसे में आप इसे बना सकते हैं, सुबह नाश्ते में बना सकते हैं या शाम को चाय के साथ भी इसे एंजॉय कर सकते हैं। मैं इसे प्लेन ही खाना पसंद करती हूँ, लेकिन अगर आप चाहें तो इसे हरी धनिया की चटनी या फिर टमाटो केचप के साथ एंजॉय कर सकते हैं। आई होप यू गाइस आपको आज की नाश्ते की रेसिपी पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करना बिल्कुल भी नहीं भूलिएगा। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर जाना। अपने फ्रेंड्स और फैमिली में इस नाश्ते की रेसिपी को जरूर शेयर करना ताकि वो भी इसे बना सकें। और मैं आपसे मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में ऐसी अमेजिंग सी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।